पूरे मामले से जड़े हुए ग्यान व्यापी पहले तैखाने के दो कमरों का सर्वे पूरा हुआ पूरे मामले से जड़े हुए ग्यान व्यापी पहले तैखाने के दो कमरों का सर्वे पूरा हुआ दोनों तहखानों की मिल गई है चाबी ये भी अपडेट बता दे हमारे दोस्ता योगी दोस्ता योगी इस वक्त बनारसी में मौजूद हैं ग्यानवे आपी पर हर एक अपडेट हर एक खबर हर एक गतिवीदी पर उनकी पार्की नजर है और आप सभी दर्शकों दक्साजा क कर रहें कुमार अविशेक लगातार अपडेट दे रहे हैं और अरपिता हमरे साथ बनी हुई है कुमार का हम पहले रुक करेंगे अविशेक इस वक्त क्या अपडेट है आपके पास सबसे पहले दर्शकों को आप पता है आशुतोस देखिए बड़ी खबर यही है कि जो तैखाने हैं तैखानों के जो कमरे हैं उनका सर्वेक्षन चल रहा है दो कमरों का सर्वेक्षन हो चुका है बड़ी बात ये बता दू कि उस तहखाने में चार कमरे हैं जो तीन मुस्लिम पक्ष के पास है और एक हिंदू पक्ष के पास है हिंदू पक्ष के पास का जो कमरा है दर्शकों की जानकारी के लिए बता दें कि ठीक नंदी का जिस तरफ मुह है उसके सामने का कमरा है प्रशासन के जो सूत्रों से बात हुई उसके मुताबिक उस कमरे में दरवाजा पहले से नहीं था इसलिए उसमें चाबी की जरूरत ही नहीं थी वो सिर्फ जो लोहे की बैरिकेटिंग से बंद था जबकी तीन कमरें जो मुस्लिम पक्ष के पास थे कमरों का सर्वेक्षन इस वक्त चल रहा है तीनों चाबीयां मुस्लिम पक्ष के पास थे और आज उन्होंने इस सरोवेटीम के सामने उन कमरों को खोला है और उसके बाद से बकायदा सर्वे के साथ साथ जो टेप और इंच के साथ जो ना पा जाता है कि कौन सा कमरा कितने लंबे कितने चोड़ा है इन तमाम चीजों की भी कारवाई इस वक्त चल रही है आपको एक और बात बता दें कि जो सूचना विभाग की टीम होती है कैमरा ट रखा गया है ताकि हर चीज सरकारी तौर पर दस्तावेजों के तौर पर दर्ज हो सके कुल मिलाकर इस वक्त सर्वेक्षन जो तैखानों की हम बात कर लें आशुतोस उसमें 50% यानि की 50% पूरा हो चुका है और जो तैखाने जिसे हम कहते हैं दरसल वह अगर ग्यानवापी मस्जिद का आप स्ट्रक्चर देखें तो मस्जिद पहले तल्ले पर है उपर मस्जिद है और नीचे जो है वो तैखाने उसमें चार कमरे बने हुए यानि कि वो ग्राउंड फ्लोर के आप कह सकते हैं कि वो कमरे हैं आप नजर बना के रखें आने कि 50% काम पूरा हो चुका है आज का सर्वे 50% ये पूरा हो चुका है अर्पिता भी हमारे साथ मौजूद है अर्पिता चुकि ये मामला समेदर शील है इसलिए लहाजा सुरक्षा विवस्ता किस तरह से आप देख पा रही है किया सुरक्षा पहले से जादा चाक्चोबंद है या किस तरह की तस्वीरें आप देख रही है बताएं अपडेट बताएं आश्टोष कल जब हमारी टीम यहाँ पर मौजूद थी तो वो मंदेव और मस्जिस जगे पर है उसके बाहर वहां से रुपोर्टिंग कर पा रही थी लेकिन आज 300 मीटर की दूरी पर ऐसे ही देखिए बैरिकेट लगे हुए है सुरक्षा की आपने बात किये तो मैं चल्दी साब को दिखाओ यहाँ देखिए यह बैरिकेट यानि मीडिया कर्वियों को भी 300 मीटर दूर आज किस्ति को देखते हुए कर दिया गया है यह बैरिकेट पुलिस के जवान आपको खड़े नजर आ रहे है यहाँ बकाइदा माइक पे थोड़ी थोड़ी देर पर यह ऐलान भी हो रहा है कि बकाइदा चप्पे चप्पे पर नजर रखा जा रहा है क्योंकि आपको बताएं यहाँ पर यह केवल ऐसा नहीं है बनारस जो भी आया होगा या जो बनारस को जानता है अब इशेक के पास अब इशेक के पास कोई अपडेट मौजूद है अब इशेक दोनों तैखानों के अब इशेक आप हमें सुन पा रहे हैं अगर आप हमें सुन पा रहे हो तो जल्दी से दर्शकों को अपडेट पहुचा दें दोनों प्रेखानों के अंदर जो चारों कमरे मौजूद है क्या उनका सर्वेक्षन पूरा हो चुका है अभी जानिये अभी तक जो हमारी जानकारी है हमारी जानकारी के मताबिक जो मैंने अभी से 5-7 मिनट पहले अपने सोर्स के जरीए पता किया है उसके मताबिक ये है कि दो कमरों का सर्वेक्षन पूरा हो चुका है एक हिंदू पक्ष का कमरा जिसमें की दर्वाजा नहीं था जिसमें कोई चाबी नहीं थी, वो अगर आप मंदिर की तरफ से देखें, तो जो नंदी के सामने का जो तैखाने का कमरा है, उसका सर्वेक्षन पूरा हो चुका है, जो मुस्लिम पक्ष के पास उनके पास तैखाने के 3 कमरे हैं एक कमरे का उसमें से सर्वेक्षन पूरा हो बकाईदा इन तमाम चीजों का सर्वेक्षन होना बाकी है और वो इन तहखानों का काम जब पूरा हो जाएगा उसके बाद होगा दो घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है असुतोष लेकिन तहखाने का जो काम है वो इस समय चल रहा है यानि कि अगर कोई ऐसा प्रती वहां मिलता है तो उसे छूना नहीं है सिर्फ उसकी फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी होनी है तो कुल मिलाकर तैखानों में से 50% तैखाने का सर्वेक्षन पूरा है यानि सुबूतों से छेर्फ ना करें आप फोटोग्राफी करें और आप वीडियोग्राफी करें यानि सुबूत आप जो भी हो पेश करें चलिए और पिता आपसे जाना चाहूँगा क्या इस बीच लोग दर्शन कर पा रहे हैं क्या या उनको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है क्या उनको रोका जा रहा है या फिर कोई विकल्पिक उनके लिए इंतजाम है रास्ता चोड़ा गया अश्तोष यहाँ एक खास बात जरूर देखी जा रही है आज जैसा मोहौल है जो संभापनाई दिख रही थी उस लिहाँ से सुरक्षा बढ़ाई गई है लेकिन जो लोग मंदर दर्शन के लिए पहुच रहे हैं उनको नहीं रोका गया है आपको दिखाए यहाँ पर ही यह जो रास्ता है यह वेकल्पिक रास्ता है यह यहाँ बनाए गया है आप देखिए यहाँ पर लोग जो है इसी रास्ते से दरसल पहुच रहे हैं मंदर त यह खासियत रही है आप दर्शन कर लिए मैं कैसे रहा बहुत अच्छा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं हो रहा है तो बतलब आज तो एक ही गेट खुला है तो कोई दिक्कत नहीं हो रहा है लोग है जो दर्शन करके पहुच रहे हैं वो यह बात बता रहे हैं कि बहुत आराम से दर्शन जो है वो मुम्किन है यह गलिया अगर आपको दिखाए तो वह आपको काशी विश्वनात की गलिया थोड़ी बहुत जलक याद दिलाती होंगी जब वो काशी कोरिडोर जो अभ जाया करते थे दर्शन करने के लिए बाबा काशीनात विश्वनात के दर्वार में इसी तरह की गलिया होती थी इसी तरह यह जो आप देख रहे हैं ऐसी रौन के रहा करती थी दोनों इतरफ दुकानों में यह भी हमने देखा है क्योंकि बनारस की खासियत यही है कि यह गल पर मौझूद होगी क्योंकि पलपल में वहां पर जानकारी सामने से निकल कर आ रही है अभी अंदर से कोई अपडेट भी ले तो दर्शकों को बताएं अभी शेक बिल्कुल देखे लगातार हम जिस अपडेट को बता रहे हैं फिर अपने दर्शकों के लिए हम बता दें कि कौन सा वो इलाका है देखे इसको समझना पड़ेगा जो ग्यानवापी मस्जिद है उसके नीचे एक ग्राउंड फ्लोर है जिसे हम तैकाना कहते हैं हम समझाने की क दोशिश कर रहे हैं उस तैकाने में कुल चार कमरे हैं अशुतोष एक कमरा हिंदू पक्ष के पास तीन कमरा मुस्लिम पक्ष के पास यह तीनों चारो कमरे बन थे लेकिन जो हिंदू पक्ष के पास का कमरा है उसमें दर्वाजा नहीं है उसमें सिर्फ लोह की बैरिकेटिं पहले हुआ है उसके बाद जो तीन कमरे हैं जो मुस्लिम पक्ष के पास हैं उसमें से एक कमरा खोला गया उसका सर्वेक्षन हुआ और अब बचे हुए जो दो कमरे हैं वो दोनों मुस्लिम पक्ष के पास हैं उन दोनों का सर्वेक्षन चल रहा है अगर आप दिशा के स्थित जो मुसलिम समुदाये है वो प्रवेश करता है तो दक्षिन की तरफ के तीन दरवाजे मुसलिम पक्ष के पास है जिसमें से एक-एक करके वो खोले जा रहे हैं तमाम चाबियां कमिटी के लोगों के पास थी तीनों ठाबियान और इन तीनों चाबियों की मददसे इसे खोला गया है जो प्रशासन ने बताया कि हिंदू पक्ष्ट में ऐक चाबी होती है प्रशासन के पास होतील लेकिन तुक्र Curry उसमें दरवाजाही नहीं था इसलिए उसे खोलने की यहां पर जी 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 बिलकुल आपका रुक करेंगे और पिछले दिनों देखा कि इस सर्वे जिस तरह से वहां पर किया जा रहा था थोड़ी नारेबासी थोड़ा अंगामा भी हुआ लेकिन अब कोट की टिपपणी के बाद क्योंकि कोट ने साफसोर पर कहा था कि कोई भी अगर खलल डाले तो कारूनी करवाई होगी इस सर्वे तेजगती के साथ आगे बढ़ रहा है अरफिता बिलकुल और देखिए यहां पर बकाइदा देखिए यही से दर्शन की इजासत लोगों को मिली है जल्दी से महमाल चुआ आई जरह इस तरफ आए यह जो जगे है यही पर दरशन के लिए यह रास्ता खोला गया है इन्ही रास्तों से होते हुए लोग जो है वो निकल रहे हैं लेकिन यहां पर देखिए रौनक जो है वो बाबा के आपको नजर आएगी चोटे-चोटे ऐसे मंदिर अनुमान जी की मंदिर जो आप देख रहे हैं मार्शो सिंद्र दाटे पर देखो दिखा रहे हैं और लोग यहां पर जब आ रहे हैं जरुकर दो टप होई हैं यहां पर टुकाने हैं जो अन्दर कॉली गई हैं आज दकानों टुकान ज़िए यहां से तक्रीबन सौ मीटर की दूरी पर यहां आगे वहां तक जाने नहीं दिया गया क्योंकि यहां पर सुरक्षा की लिए और लोगों की आस्था का दियान रखा गया है कि अगर लोग आते हैं श्रालू आते हैं तो उनको कोई तकलीफ ना हो वेकलपे के इंद्रजान भी किया गया और साथी मंदिर भी कुछ खुले हुए हैं अभी शेक आप से जाना चाहूंगा जो सवाल में अर्पिता से ले रहा था अभी हम कोड की टिपणी का साफ असर देख पा रहे हैं और वो असर यह है कि शान्ती विवस्था क के साथ यह सर्वे तेज गती के साथ आगे बढ़ रहा है क्योंकि पिछले दिनों में देखा था कि सर्वे के दौरान कुछ लोग नारेबाजी भी कर रहे थे कुछ लोग हंगामा करने के कोशिश भी कर रहे थे लेकिन ऐसी तस्वीरे आज सुभे से देखने को नहीं मिली अभिशेक आप हमें सुन पा रहे हैं चलिए अभिशेक काम रुख करेंगे अरपिता से यह सवाल ले लेते हैं क्योंकि अरपिता अपने आप में काफी महत्पुर्ण है देखिए काशी गंगा जमुनी तहजीब के लिए जानी जाती है आपसी भाई चारे के लिए जानी ज आती है आज सुवे से कोई हंगामे की तस्वीर हमें देखने को नहीं मिली कोट के ओर्डर का लोग सब्मान कर रहे हैं और बहुत शांती विवस्ता के साथ सर्वे तेज गती के साथ आगे बढ़ रहा है और पिता बिल्कुल आस्टोश और यहां पर हर हर महादेव के दारे गूंज रहे हैं जाहिर दोर पार हिंदू पक्ष जो है वो खुश है इस बात के लिए कि अब जो हकीकत है वो खुल कर सामने आएगे लेकिन इस वक्त में जहाँ पर मौजूर हूँ यह दरसल यह अगर हम आपको तस्वीर में दिखाऊं यह बाबा का वो रूप जिसको देखने के लिए लंबी कतारे लगा करती थी आज भी वो कतारे कम नहीं है लोग इस टाइम जब सर्वे हो रहा है तब भारी तादात में यहां पर पहुचे हैं और यहां पहुचने के बाद दर्शन करते हुए नज अबिशेक का हम रुक करते हैं अबिशेक का हम रुक करते हैं अबिशेक अगर आप हमारी आवाज सुन पा रहे हो तो सर्वे बहुत तेज गती के साथ तो आगे बढ़ रही है और देखिए दो गंटे से जादा का वक्त हो गया आट बजे यह सर्वे शुरू हुआ था सवा देश की रागदानी जहां पर नौनी तुराना को आप देख पारे हनुमान चलिसा का पाथ कर रही है अपनी लावल लशकर के साथ पहुची हुई है देखिये जरा सुनिए अंब्योग सुठाते देश की रागदानी दिल्ली की तस्विरें सीपी यानि कनौट प्लेस इसपेत हनुमान मंदिर पहुची है की हुई है अमरावती से सांसर नवनी तुराना उनके पती विदायक पती रवी राना भी मौजूद है और संजे राउत क्या कहरें सुनवाते है अनि फक्त विते भग्या रंगा चाथ धनुष्य याकाश हमदे तुम्हाला यारत अनुष्य अर्थत राज्य अपक्ष अप क्याना भाल्चाःपोर्न अपन शिव तुम्हानित महाराँ College से यतायानाथ अनि बास्रारित आप्रेन आहिए तक चाललेला है कही लोकण आए छे राज्य भिलेवना चा प्रयेतन करते आंग अज ईक प्रष्टन निर्मानिक प्रश्ण दिरमाणेतात प्रयेख्य अनि प् बुस्टर दोस अंतर तुम्हीं मतल्हा कि एनना ताह्प लागें कुना से असे ले हैं तुम्हान था बुस्टर दोस मतल्हा हमा अस्टर बुस्टर दोस अntर आसे हम ची बच और लेकी हैस। है कौयार मास्टर बलास्टर कृहतो करांती क़ी सभवा र के मतला है रही है यह दो गरें नोट अब दो प्लेस हनुमान मंदिर हनुमान चली साफ पाच कर रही है नुतरा करना है कर दो पूर्मान चलिसा पाथ दिल्ली कनोट प्लेस हर्मान मंदिर पे पहुंची हुई है अब बात धर्म के नाम पर जारी सियासत की एक और काशी से लेकर मतुरा और धार से लेकर ताज तक पर कलेश जारी है मंदिर मस्जित की जंग के बीच जारी जंग में औरंगजेग की एंट्री ने इस आग को और हवा दे दी है देखे रिपोर्ट जिस दौर में ग्यानव्यापी पर मंदिर मस्जित वाली जंग चल रही है जिस दौर में कुटब मिनार को हिंदू मंदिर सावित करने की लडाई चल रही है जिस दौर में ताज महल को लेकर याचिका लगाई जा रही है मुगल कालीन धरोहरों पर उंगलियां उठाई जा रही है ठिक उसी दौर में AI MIM के निता अकबर उद्दिन OAC औरंग जेब की कबर पर जाते हैं वहाँ चादर और फूल चड़ाते हैं अब अकबर उद्दिन OAC के मन में अचानक पैदा हुए औरंग जेब प्रेम का मकसद क्या है ये तो वही बता पाएंगे लेकिन उसके इस दौरे और उसके बाद दिये बयान ने महराश्ट की सियासत को फिर से घरमा दिया औरंग जेब की कबर पर फूल के बाहने उद्द सरकार को निशाने पला दिया है विरोधियों के हमले के बारे में आपको बाद में बताते हैं पहले अकबर उद्दिन OAC का वो भड़काओ बयान सुनाते हैं जो उन्होंने औरंग जेब की कबर पर चादर चड़ाने के बाद दिया बहले ही OAC ने नाम किसी का नहीं लिया लेकिन जिस अंदाज में हमला किया उसे लेकर उद्द्व सरकार विरोधियों के निशाने बना गई औरंग जेब के बाहाने नए घमासदान के लिए शुरुवात हो गई आतंक वादी औरंग जेब की मजहार पर जाते हैं उनको सजदा करने के लिए वही औरंग जेब जिसने हिंदों के मंदिर तोड़े जिजिया लगाया जिस प्रकार से हिंदों के खिलाफ आक्रमन और अत्याचार किया तो आज उद्व ठाकरे जी की सरकार की ऐसी क्या मजबूरी है कि हनुमान चालिसा पर तो सेडिशन केस लग सकता है परन्तु अकबर उद्वीन ओवेसी पर इस प्रकार से कोई केस नहीं लगवा पाते हैं मजार पे गए तो गए वो तुमाना नीजी मेटर है लेकिन वहां से हिंदूओं को ललकारते हैं हनुमान चालिसा के लिए महाराश्ट में देश-द्रोह का आरोप लगता है लोगों की गिरफतारी होती है और खुले हाम हिंदूओं को ललकारने के बाद अभी तक कोई कारवाई नहीं होती अकबर उद्दिन OAC के भढकाव बयान को लेकर बिजेपी ने राजद्रोह के केस की मांग की है तो वही रवी राणा भी इस विवाद में पूत पड़े औरंग जेप के बहाने उद्धा ठाकरे पर फिर हमला बोला हनमान चालीसा को लेकर फिर महाराष्ट सरकार को खेरा इस महाराष्ट के अंदर जो मुंबई में कल आपकी सबाय अगर आप हिंदूत्व का नारा देते तो उस सबे की शुरुवात सिरी राम भगवनता बजन बली और हनमान चालीसा का पाथन करकर आप सबे की शुरुवात करेंगे कि संबाजी नगर में आउरंग जेप के कबर पे फुल बरसाने जाएंगे यह महाराष्ट का देश के हिंदू का आपको एक सवाल वहीं औरंग जेप की कबर पर चातर चड़ाने के बाद अकबर उद्दीन ओएसी ने जैसी भाषा का इस्तेमाल किया मनस ने उसी अंदाज में ओएसी को जवाब दिया ओएसी को मराठा सामराजी की याद दिलाई भड़काओ बयान पर करारा पलटवार किया चारो दिशा से स्वाराज्या पे आकरमण हुआ था निजाम शाही, आदिल शाही, कुतूप शाही और मोगल लेकिन उन सबको भी स्वाराज्या के जो आज के महाराठी माउले थे उन्होंने मूतोर जवाब दिया था तो आज भी उन्हें मूतोर जवाब मिलेगा और जब तक वो नतमस्तक होके वो औरंगजेब के कबर से उठेंगे और समझ पाएंगे कि कुट्टा कोन और शेर कोन तब तक तो शेर उनका शिकार कर चुका हो महाराष्ट में लाउड स्पीकर और हनुमान चालिसा वाले विवात के बाद से धर्मवाली सियासत का ताब पहले ही बड़ा हुआ है अब अकबर उद्दिन ओवेसी ने और अगजेब की कबर पर जाकर सियासी आग में घी डाल दिया है विरोधियों ने इसे उद्दर सरकार पर हमले का हथियार बनाया तो शेर सिना सांसत संजेर राउत ने वैसी को करारा जवाब दिया अब अगजेब कोई महान सुफी संत नहीं था कोई कुछ भी कहें वो एक आखरमक था लेकिन आप महाराष्टा में आकर उसी अवरंगे के कबर के उपर बैठेंगे और नमाज पड़ोजे या और कुछ आपकी रस्मे करेंगे तो ये महाराष्टा को चैलेंज देने के अबरंग जेब भी इस मित्ति में हमने गाड़ दिया था और जो अबरंग जेब के भक्त है जो राजनीती करना चाहते है उनका भी यही हाल होगा महाराष्टा में ग्यान व्यापी मस्जिद में सर्वे से ठीक पहले अगबर उद्दिन ओवेसी का औरंग जेब की कबर पर जाना उनका सियासी दाव हो सकता है लेकिन इस दाव ने महाराष्ट में राज़्टितिक तनाव बढ़ा दिया है मुमे से पंकच उबात्याई के साथ आज तक दियरो